Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज ना आप सभी के साथ मैं एक बहुत ही अच्छी और बहुत हेल्दी ड्रिंक की रेसिपी लेके आई हूँ। ये ड्रिंक बहुत ही टेस्टी एंड हेल्दी है। तो चलिए देखते हैं ये ड्रिंक हम कैसे बनाते हैं। ये इसे हम बेल बोलते हैं। ये बेल का शरबत है, जिसे गर्मी में पीने से ना सेहत के लिए बहुत ही ये बेनिफिट है। जो अभी जो ये गर्म हवा चल रही है, इससे हमको लू लग सकती है, इससे ये बहुत राहत देती है। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले इसके जो ऊपर की परत है, इसको किसी पत्थर पे पटक के इसको चटका लीजिएगा। उसके बाद इसको फिर ये किसी चम्मच की मदद से अच्छे तरीके से इसके जितने पल्प्स हैं उसे एक कटोरी में निकाल के एक बाउल में रख लीजिएगा। इसके ऊपर के परत को चाकू या किसी चीज़ से काटने की कोशिश मत कीजिएगा, पत्थर पे पटक के ही चटकाइएगा, तभी ये चटकेगा, ऐसे चाकू से ये कटता नहीं है। तो फिर उसके बाद इसके अंदर के जितने पल्प्स थे ना, उन सभी को हम एक चम्मच की मदद से निकालें। ये देखिए, इसमें ना थोड़े से चिपचिपाहट रहते हैं, तो उससे कोई परेशानी नहीं होती है। वो आप इजीली निकाल के और किसी भी बर्तन में रख लीजिएगा। उसके बाद देखिए, ये सारे मैंने निकाल लिए और इन सारे के पल्प्स मैं एक जगह इकट्ठा कर ली। ये सारे पल्प्स हैं, ये इस तरीके के होते हैं। इसमें आप थोड़ी सी पानी ऐड करके उसके बाद इसे चम्मच की मदद से मसलिएगा। देखिएगा कि ये मतलब मसल जाए तो ईज़िली तो ठीक है, नहीं तो इसे एक घंटा पानी में सोख करके छोड़ दीजिएगा। उसके बाद इसे हाथों की मदद से इसे मसल दीजिएगा, ताकि ये मतलब अच्छे से इसके अंदर जो मतलब बीज होती हैं वो सारे मसल जाएँ। इसे कभी भी गलती से भी ग्राइंडर में मत डाल के इसे ग्राइंड कीजिएगा, इसके अंदर बहुत सारे बीज होते हैं, तो इस वजह से ना इसका जो मैं मतलब जूस निकालूँगी वो मतलब कड़वा हो जाएगा अगर इसके अंदर बीज मतलब ग्राइंड कर दूँगी तो। उसके बाद किसी मोटी छन्नी में इसे डाल के इसके सारे पल्प्स को आप अधिक गिरा लीजिए, अच्छे से छान लीजिएगा। मोटी छन्नी में छानिएगा ताकि ये मतलब थोड़े गाढ़े होते हैं तो ईज़िली आपको निकल जाएँगे इस तरीके से। और ये जो ऊपर के ये जो पार्ट्स हैं ना, ये सभी बेकार हैं, बीज हैं, तो इन्हें आप हटा दीजिएगा। उसके बाद इसमें ना शुगर ऐड कीजिएगा। अगर आप मतलब दो ग्लास बना रहे हैं तो बेल थोड़ी खुद ही मीठी होती है, तो आप दो ग्लास अगर बना रहे हो तो दो चम्मच ऐड करना, अगर पाँच ग्लास बना रहे हो तो पाँच चम्मच ऐड करना। हमको दो ग्लास ही बनाना था तो हमने दो चम्मच शुगर उसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। तो इसे सर्व करने के लिए ना इसे हम नॉर्मल भी पी सकते हैं, नहीं तो ये भुना हुआ जीरा, थोड़ा सा चाट मसाला हो या काला नमक हो तो उसे ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद इसे सर्व कर दीजिएगा ठंडे पानी में डाल के, या फिर आपके पास अगर बर्फ़ हो तो बर्फ़ डाल दीजिएगा तो और भी ठंडा हो जाएगा। आप कितना मतलब चिल्ड पीना चाहते हैं उस हिसाब से आप अपना सर्व कर लीजिएगा। और उसके बाद अगर ठंडे पानी में ही डाल के बनाना चाह रहे हैं तो ठंडे पानी में भी बन जाता है, कोई वो प्रॉब्लम नहीं होती है। अदरवाइज़ आपको बर्फ़ डाल के भी अगर बनाना है तो बर्फ़ डाल के भी बना लीजिए। ये हमने दो ग्लास बना के रेडी किया है। एक ग्लास तो मैं एकदम प्लेन बनाई हूँ। अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए ये जीरा या कुछ भी मत डालिए, ऐसे बस चीनी डाल के और उन्हें दे दीजिए। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगले वीडियो में।